तो दोस्तों जैसा कि आप सब लोगों को ये इंसिडेंट तो याद होगा जो कि चाइना और भारत के बीच में हुआ था, जहां पर हमारी Drdo ने मल्टीपल नोटम एरिया वार्निंग को जारी किया था। और ये जो नोटम एरिया वार्निंग है तो ये पास्ट में हमारी SLBM missiles के लिए दिए गए थे, जिसमें हमारी जो नौसेना है वे अपनी सबमरीन से जो सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं तो इनको टेस्ट करने वाली थी, जिसके बाद में हमारी जो कैपेबिलिटीज़ है उनको डेफिनेटली हमको यहाँ पर शोकेस करना था और साथ में जो इवेल्युएशन यहाँ पर किए जाने थे। तो इस दौरान चाइना ने क्या किया कि इनके पास में इनके जो बड़े स्पाई शिप है जो कि हज़ारों किलोमीटर की रेंज रखते हैं, जिससे कि ये टारगेट जो एक्चुअल में नोटम एरिया वार्निंग का एरिया होता है तो उससे काफ़ी ज़्यादा दूर रहते हुए जो अपनी जासूसी है उसे कर सकते हैं। तो इस सारे इंसिडेंट के चलते भारत ने कई बार अपनी जो नोटम एरिया वार्निंग है उसको यहाँ पर टाला, लेकिन दोस्तों उसके बाद में दोबारा से भारत ने एक नोटम एरिया वार्निंग को जारी किया और इस बार ये जो नोटम एरिया वार्निंग थी ये खाली नहीं गई। हमारी Drdo ने सफलतापूर्वक हमारी जो के फोर मिसाइल है इसका परीक्षण यहाँ पर किया था। हालांकि कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार कहा जाता है कि भारत ने उस समय अपनी जो K-5 सीरीज़ की मिसाइल है इसको टेस्ट किया था। और अगर आप के सीरीज़ की मिसाइलों की बात करते हैं तो इसमें जो पहली मिसाइल है यानी कि के फोर मिसाइल जो कि एक SLBM missile है और इस प्रकार की कैपेबिलिटीज़ आप सब लोगों को काफ़ी कम कंट्रीज़ के पास में दिखाई देंगी। तो इस मिसाइल की रेंज 3500 किलोमीटर के आसपास की है और जो K-5 मिसाइल है तो इसकी रेंज 5000 किलोमीटर के आसपास की बताई जाती है। और इसके बाद भारत डेफिनेटली अपनी जो K-6 की मिसाइल है उसको भी यहाँ पर टेस्ट करेगा, लेकिन उस मिसाइल के टेस्ट होने में थोड़ा सा समय बाकी है। लेकिन दोस्तों इस बार हमारी Drdo ने दोबारा से एक नोटम एरिया वार्निंग को जारी किया था और ये जो नोटम एरिया वार्निंग थी तो इसकी जो लंबाई है वो 3500 किलोमीटर से ज़्यादा की थी। तो यहाँ पर डेफिनेटली चांसेस थे कि हमारी नौसेना के द्वारा हमारी जो के फोर मिसाइल है उसका परीक्षण किया जाएगा। और लगातार जैसे भारत अपनी मिसाइलों के परीक्षण कर रहा है, साथ ही साथ यहाँ पर हम युद्धाभ्यास की भी तैयारी कर रहे हैं। और इसके बाद में हमारे काफ़ी सारे ऐसे डिफेंस प्रोजेक्ट हैं जिसके लिए हमारी सरकार के द्वारा अप्रूवल दिया जा चुका था। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा हाई चांसेस थे कि भारत इस बार दोबारा से या तो अपनी के फोर सीरीज़ की जो मिसाइल है उसको टेस्ट कर सकता है या फिर लिमिटेड रेंज के साथ में हमारे पास में जो K-5 मिसाइल है इसको टेस्ट कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, हमारे पास में जो K-5 मिसाइल है वो ऑलमोस्ट बन करके तैयार है, उसके जो केवल टेस्ट हैं ये ऑफिशियली पेंडिंग पड़े हैं। लेकिन दोस्तों ये जो नोटम एरिया वार्निंग है ये चाइना के स्पाई शिप के कारण अब दोबारा से कहा जा सकता है कि कैंसिल कर दी है। हालांकि यहाँ पर साफ तौर पर मेंशन नहीं किया गया है कि चाइना के स्पाई शिप के कारण ये जो नोटम एरिया वार्निंग है ये कैंसिल की गई है। लेकिन दोस्तों जब भारत ने इस नोटम एरिया वार्निंग को इशू किया तो इसके बाद में दोबारा से जो चाइना के स्पाई शिप है ये भारत की ओर आने लगे थे।
तो अगर आप चाइनीज स्पाई शिप की बात करते हैं तो इस कैटेगरी में भारत के पास में भी हमारा एक शिप मौजूद है जिसे आईएनएस ध्रुव के नाम से जाना जाता है। लेकिन दोस्तों उसके कंपैरिजन में जो चाइनीज स्पाई शिप हैं ये सबसे पहले संख्या में भी काफ़ी ज़्यादा है। ये इस मामले में आप सब लोग कह सकते हैं कि कम्प्लीटली भारत को डोमिनेट करते हैं। ना केवल ये भारत को डोमिनेट करते हैं स्पाई शिप के मामले में, ये कहीं ना कहीं यूएसए को भी काफ़ी ज़्यादा कड़ी टक्कर देते हैं। और इसके कंपैरिजन में इनके जो शिप हैं ये साइज़ और कैपेबिलिटीज़ में भी काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं। तो इस कारण से ये काफ़ी ज़्यादा आसानी से जो बैलिस्टिक मिसाइल्स होती है तो इनकी ट्रैजेक्टरी को फॉलो करते हुए जो डाटा है उसको गैदर कर सकते हैं। तो इस कारण से भारत ने हो सकता है कि इस टेस्ट को टाल दिया हो, लेकिन दोस्तों आने वाले समय में हो सकता है कि भारत दोबारा से एक नोटेम एरिया वार्निंग को इशू करे और उस समय भारत हो सकता है कि अपनी जो K-5 missile है या तो उसका परीक्षण करे जो कि 5000 किलोमीटर की रेंज के साथ में आती है, या फिर हम अपनी जो के फोर मिसाइल है उसको अपनी सबमरीन से यहाँ पर टेस्ट कर सकते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर जो दोबारा से चीज़ें हैं ये गर्मा गर्मी की तरफ जाएगी और भारत की साइड से जो टेस्ट है ये भी कंडक्ट किया जाएगा। बाकी चाइनीज़ मीडिया यहाँ पर इस सारी सिचुएशन को लेकर के कितना भी रोना धोना करे, लेकिन दोस्तों इसके बावजूद भारत इस टेस्ट को कंडक्ट करेगा। हाल ही में हमने जो एम I R V capabilities के साथ में अपनी अग्नि 5 या फिर साफ तौर पर कहा जाए कि अग्नि 6 मिसाइल का परीक्षण किया है, तो इसके बाद में न केवल चाइनीज़ मीडिया बल्कि वेस्टर्न मीडिया की साइड से भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब रिएक्शन सामने निकल करके आए हैं। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।